खम्बागनी mharoRajasthan यूट्यूब चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और संडे को 11 बजे मैं ये सेशन ले रही हूँ क्योंकि पूरा वीक तो हम पढ़ते ही हैं, ठीक है। तो मेरे पास जो पूरे हफ्ते कॉल्स आती हैं उसमें जो बच्चों का आउटकम, जो एक एनालिसिस निकल के आता है, उनके दिल की बात क्या-क्या है। तो जो एक बच्चे के दिल की बात है वो हो सकता है 10 और बच्चों के दिल की बात हो। जो बात, जो समस्या एक बच्चे के साथ पढ़ाई में आ सक आ रही है वो हो सकता है 100 और हज़ार और लड़कियों के साथ आ रही हो। तो उसके लिए मैंने ये सेशन रखा है ताकि हम एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकें, एक दूसरे से बात कर सकें। तो पूरा हफ्ता पढ़ते हैं तो वीकेंड पे दिल की बात अपनी, आपकी और मेरी Inner Voice, जो हमारी Inner Voice बोलती है वो बच्चियां और कुछ जो बच्चे हैं ट्वेल्थ पास आउट ग्रेजुएट के, जो भी उनको प्रॉब्लम होती है तो मुझसे शेयर करते हैं। तो मुझे लगा आप सबसे शेयर करें और साथ ही साथ उसका सोल्यूशन भी ढूंढने की हम लोग कोशिश करेंगे Inner Voice सीरीज़ में, ठीक है। ग्यारह बजे का टाइम क्यों रखा है, रात को सब फ्री होते हैं इस टाइम पर, इसको बड़े आराम से आप सब लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए जो बच्चे हैं जिनके फ़ोन आते हैं मेरे पास, जो ट्वेल्थ पास आउट बच्चे हैं, ठीक है, ट्वेल्थ पास आउट या जिन्होंने अभी अभी ग्रेजुएशन किया है, ठीक है, ट्वेल्थ पास आउट के पास सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्या आती है? ट्वेल्थ पास आउट नहीं कहूँगी, इलेवेंथ क्लास या ट्वेल्थ क्लास जिनके पास हो उनके पास प्रॉब्लम क्या आती है। बच्चा अगर मेडिकल सब्जेक्ट लेना चाहता है तो पेरेंट्स कहेंगे आर्ट लो, तुम्हारे बस की बात नहीं है डॉक्टर इंजीनियर बनना, तो मेडिकल नॉन मेडिकल मत लो, तुम आर्ट्स लो। अगर बच्चा आर्ट लेने चाहता है, एक का मेरे पास कॉल आया ऐसे ट्वेल्थ में, कहता मैम मैंने आर्ट्स ले लिया, पेरेंट्स के कहने पर मैंने मेडिकल ले लिया, हाँ लेकिन मैंने उनको पहले ही बोल दिया था कि ग्रेजुएशन में तो मैं आर्ट्स ही लूँगा, मैं कोई बीएससी वीएससी नहीं करने वाला हूँ। तो इस तरह के कॉन्फ्लिक्ट होते हैं इलेवन ट्वेल्थ में। अब मैं ये नहीं कहूँगी कि बच्चों को रिवोल्ट कर जाओ माता पिता के खिलाफ जाके, नहीं। तो ऐसे में सोल्यूशन क्या होना चाहिए, आप किसी फैमिली में इस पर्सन को ढूंढें, ठीक है, किसी फैमिली में या कोई टीचर हो आपके, उनको ढूंढें और पेरेंट्स के आपस में बात कराएं, ठीक है। एक कॉन्फिडेंस बनेगा, पेरेंट्स को कॉन्फिडेंस में लेके जो बात आप करना चाहते हैं, अगर आपको लगता है आप आर्ट्स में हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं तो आर्ट्स के लिए उनको कन्विंस करें। अगर लगता है मेडिकल में हंड्रेड परसेंट दे सकते हैं तो मेडिकल के अंदर उनको आप बोले कि वो आपको कन्विंस करें। किसी एक ऐसे पर्सन की मदद इस केस में ली जा सकती है, क्योंकि जब डायरेक्ट पेरेंट्स से इंटरेक्शन होता है तो कहीं ना कहीं आ जाता है, जनरेशन गैप है हमारा, सारी चीज़ें होती है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पेरेंट्स के खिलाफ रिवोल्ट, क्रांतिकारी ही बन जाओ, क्रांति ही कर लो, नहीं, वो भी हमारे अच्छे के लिए सोच रहे हैं और हम भी अपने ही अच्छे के लिए सोच रहे होते हैं। तो किसी म्यूचुअल, इसका सोल्यूशन यही है, किसी बड़े पर्सन को जिसके आपके पेरेंट्स भी सुनते हो और जिनकी आप खुद भी बात सुनते हो, तो दोनों म्यूचुअली डिसाइड करें। अच्छा, फिर ये भी होता है कुछ बच्चे खाना वाना छोड़ के बैठ जाते हैं घर में, मैं नहीं खाऊंगा, दस दिन पंद्रह दिन भूख हड़ताल। अच्छा, फादर के साथ तो फिर भी चल जाता है, लेकिन मम्मी जो है वो बेचारी परेशान होकर घूमती रहती है, बच्चे ने खाना नहीं खाया, ये हुआ। तो ये सब काम ना करें, ठीक है, ये सब काम ना करें। अगर आपकी नहीं चल रही है आपको मेडिकल लेना पड़ रहा है, आपको आर्ट्स लेना पड़ रहा है तो ले ले। आप उसमें कुछ कंडीशनल, जैसे ये जो ट्वेल्थ वाला बच्चा है ये मुझे बड़ा स्मार्ट लगा, इसने बोला ठीक है मेडिकल ले लेता हूँ लेकिन जब ग्रेजुएशन आएगी तो मैं आर्ट्स ही लूँगा, क्योंकि उसको बनना आरएएस ही था फाइनली, ठीक है। तो आप भी ऐसा कुछ कर सकते हैं, कंडीशनल कर सकते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ नहीं, लेकिन हाँ आप भी पेरेंट्स को समझाएं, ठीक है। अगर वो मान जाते हैं तो ठीक है, अगर बिल्कुल नहीं मान रहे, बिल्कुल कन्विंस नहीं हो रहे हैं उस चीज़ को लेकर के, तो फिर आप ले लें जो पेरेंट्स बोल रहे हैं। अगर आपकी डेस्टिनी होगी आगे जाकर, ठीक है, तो आगे जाकर बहुत सारे बच्चे स्ट्रीम चेंज कर लेते हैं वो सब, तो आपको ज़िंदगी दोबारा से मौका देगी और आप वो चीज़ करेंगे, क्योंकि आप ट्वेल्थ में हैं, इलेवेंथ में हैं, तो मैं आपको ये नहीं बोल सकती कि आप रिवोल्ट खड़ा कर दो, ठीक है। दूसरा जो चीज़ आती है लड़कियों की जो आती है प्रॉब्लम, उनका ये है कि उनको भी ऐसे बोला जाता है, एक जैसे केस हुआ था एक बच्चे का, मैं केस बता रही हूँ आपको कि आरएएस की तैयारी करने के हो सकता है उसका मतलब नीट का कोई एग्ज़ाम क्लियर नहीं हुआ या कुछ नहीं हुआ, तो वो बैगेज जो है पेरेंट्स कैरी करके चल रहे हैं कि इससे नीट नहीं हुआ क्लियर तो ये आरएएस भी क्लियर नहीं करेगी। तो इसमें तो कहूँगी थोड़ा सा पेरेंट्स को भी समझना चाहिए, कोई ज़रूरी नहीं है अगर किसी बच्चे का नीट एक दो नंबर से रह गया तो ये कोई वो नहीं है कि वो आरएएस भी क्लियर नहीं करेगी, तो पेरेंट्स को भी समझना चाहिए। लेकिन अगर नहीं समझ रहे हैं, नहीं उनको समझ में आ रही है, तो आप सिचुएशन देखो और सिचुएशन को देखते हुए किसी तरह उनको कन्विंस कर लो कि हाँ अब ऑनलाइन कोचिंग अवेलेबल है, मैं ये करूँगी, घर पे बैठ के ही तैयारी करूँगी, साथ में जो आप बोल रहे हैं बीए कंटिन्यू करना है, मैं बीए भी कंटिन्यू करती रहूँगी। तो इस तरह की चीज़ें आप प्लानिंग करें। चाइना क्यों इतना सक्सेसफुल हो गया, तो आपको जो है प्रॉब्लम जो है, जो समस्या है वो तो हमेशा ही रहेगी, इसकी तरफ क्रिब करके ना सोचे, ठीक है। आप जो है सोचे इसका सोल्यूशन क्या है, और ऐसी कोई चीज़ नहीं है दुनिया के अंदर, सोल्यूशन निकल ही आता है। कुछ म्यूचुअल चीज़ पे पहुंच जाओ, कुछ एवरेज बीच का रास्ता कुछ निकालने की कोशिश करें इसमें, ठीक है। तो ये बात हो गई बच्चों की, ग्रेजुएट जो पास आउट बच्चे हैं, ट्वेल्थ पास आउट, उनके सब्जेक्ट लेने को लेकर ये मैंने बात डिस्कस किया। कुछ लड़कियों की बात की कि आरएएस की तैयारी नहीं करने देते, तो थोड़ा कन्विंस करें, पेरेंट्स मान जाते हैं। तीसरी जो बात आती है बच्चियों के साथ इन लॉज में रहकर उनको तैयारी करना बहुत मुश्किल होता है, ससुराल के अंदर रह के कई बार वो सपोर्ट नहीं करते, तो उनको मैं ये कहूँगी आप अपने लिए उन्हीं कंडीशंस के अंदर टाइम निकालने की कोशिश करें। क्या हुआ अगर आपको दो घंटे डेली मिल रहे हैं, आप अपना टारगेट दो हज़ार इक्कीस ना रख के आरएएस दो हज़ार बाईस का रख लें, क्योंकि एज तो अच्छी खासी मिलती है, चालीस साल की मेरे ख्याल से महिलाओं को रिलैक्सेशन मिलता है हर कैटेगरी के अंदर, तो आपके पास टाइम रहेगा, ठीक है। तो आप अपना थोड़ा टारगेट उसको डिले कर दें और ये सोचे कि मुझे इतना टाइम मिल रहा है, मुझे इतने में ही पढ़ना है, ठीक है। क्योंकि आरएएस का एग्जाम बच्चे चार घंटे पढ़ के भी निकालते हैं, बच्चे आठ घंटे पढ़ के भी निकालते हैं, सब तरह के केसेस हैं। आप अपना केस यूनिक है, अपने केस को दूसरों से कंपेयर ना करें, दूसरों से कंपेयर ना करें, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें हैं। कुछ होता है पेरेंट्स जो है बच्चे हो जाते हैं, बच्चों के साथ मेरे पास लड़कियों के फ़ोन आते हैं, हम बच्चे हैं, फैमिली है, कैसे करेंगे, सब हो जाता है। यहाँ पे बात आती है आपके टाइम मैनेजमेंट की। तो हमें क्या सीखना है, तीसरी चीज़ कि टाइम को मैनेज करना सीखें। आप प्रायोरिटी सेट करें, पहले बच्चे को देखना ज़रूरी है, उनको देख लिया, फिर आप अपने पढ़ने के लिए एक घंटा सुबह निकालें, एक घंटा बीच में निकालें, एक घंटा रात को निकालें, तो तीन घंटे भी डेली पढ़ेंगे और कंसिस्टेंसी के साथ लगातार पढ़ेंगे तब भी आपकी तैयारी की जा सकती है, ठीक है। तो सोल्यूशन हमारे हाथ में है। मैं यही कहूँगी, कोई परिस्थिति हो, परेशानी की तरफ ज़्यादा फोकस ना करके उसके सोल्यूशन की तरफ फोकस करें। आपको कुछ बात करनी हो मुझसे आप पूछ सकते हैं क्या सोल्यूशन है। मैंने की है जैसे दो तीन दो तीन लड़कियों की आ, मदद, जैसे उनको बताया है तो वो बहुत खुश हैं, वो मुझे thank you भी बोलते हैं बहुत बार कि मैम आपकी वजह से ऐसा हो गया। तो ये जो इस तरह की चीज़ें हैं तो हम मिल के सोल्यूशन फाइंड आउट कर लेंगे। और एक बात बताती हूँ, अपने ऊपर कभी भी डाउट नहीं करें, ठीक है। एक जो बात है मुझे बड़ी अच्छी लाइन लगी, an idiot with the plan. जो भी इडियट पर्सन है, कोई निरा मूर्ख पर्सन है, कुछ बच्चे होते हैं अपने आप को समझते हैं मुझसे होगा नहीं, मैं तो बिल्कुल बेवकूफ़ हूँ। क्यों? क्योंकि उसको फैमिली वालों ने, उसको इन लॉज वालों ने बोल बोल के बोल बोल के इतना इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स दिला दिया होता है, वो बच्चे की हालत ही बुरी होती है। तो वो नहीं करना। क्यों? आप ये लाइन याद कर लेना, ये लाइन है मेरी नहीं है, वॉरेन बफेट कहते हैं ऐसा, मैं नहीं कहती हूँ, वॉरेन बफेट कहते हैं, an idiot with the plan can beat a genius without a plan. ठीक है, तो कितना ही जीनियस बंदा हो लेकिन अगर वो प्लानिंग से काम नहीं कर रहा तो वो फेल हो जाएगा। लेकिन अगर एक इडियट, नीरा मूर्ख बंदा भी है लेकिन वो प्लानिंग से काम कर रहा है तो वो कामयाब हो सकता है। ठीक है, तो आप अपने आप को मूर्ख ना समझे। मेरा कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि आप प्लानिंग से काम करें, स्ट्रेटेजाइज करें चीज़ों को, सोल्यूशन की तरफ देखें, समस्याओं की तरफ देखकर अपने ऊपर एक स्ट्रेस ना बताएं। ठीक है, तो ये Inner Voice थी। और जैसे जैसे कॉल्स आते रहेंगे आगे आगे टाइम पे बच्चों के मेरे पास, मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। आपको किसी समस्या का कोई सोल्यूशन चाहिए, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं मुझसे पूछ सकते हैं। और लाइव चैट में, कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि ये Inner Voice का सेशन आपको कैसा लग रहा है और ऐसे और सेशंस चाहिए। अच्छा, मैं इसको लाइव सेशन भी ले सकती कि फेस टू फेस आपसे बात हो जाती अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते तो। अगर कोई डाउट कुछ पूछना है तो वो मैं नेक्स्ट संडे को कवर कर दूंगी। मैं लाइव सेशन क्यों नहीं ले रही हूँ, मुझे कुछ अभी स्ट्रीमिंग का इश्यू लग रहा है यूट्यूब पे कि मैं सेशन एंड करती हूँ तो मेरा सेशन बारह घंटे बाद दिखता है, तो कोई पॉइंट नहीं है। अगर मैं अभी लाइव आके चली जाऊंगी तो ये सेशन कल सुबह डिस्प्ले होगा, तो वो जो बीच का गैप है उसमें लर्नर्स देख नहीं पाएंगे और उनका मिस हो जाएगा। ठीक है, तो इसीलिए मैंने इसको रिकॉर्ड किया है। आगे से जैसे वो स्ट्रीमिंग वाला इश्यू हो जाएगा सोल्व तो मैं लाइव आने की भी कोशिश करूंगी। ठीक है, तो बताइएगा Inner Voice का सेशन कैसा रहा और अपने आप को मजबूत रखें, सोल्यूशन की तरफ ध्यान दें, प्रॉब्लम की तरफ ध्यान ना दें और खुश रहें। ठीक है, क्योंकि अल्टीमेट पर्पस लाइफ का क्या होता है, खुश रहना होता है। ठीक है, तो इसी के साथ चलती हूँ, अगले वीडियो में मिलूंगी कल सुबह छः बजे। करंट अफेयर्स फिर से स्टार्ट करेंगे, पूरा हफ्ता पढ़ाई करेंगे और संडे को थोड़ा रिलैक्स भी करेंगे हम सभी लोग। ठीक है, तो मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक आप सबको मेरी घनी घनी राम राम।